नमस्कार दोस्तों, Share Market Ke Guruji में आप सभी का स्वागत है। और यहाँ पर हमने चार्ट ओपन किया है Goa Carbon stock का। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो मेटल सेक्टर की कंपनी है। दोस्तों एक हफ्ते के अंदर 25% का यह stock ने Return दिया है। देखा जाए तो अच्छा खासा Return यह stock ने पूरे एक हफ्ते में दिया है। तो आज मैं आपको इस stock का अगला Target बताने वाला हूं और दोस्तों आपको कहां से प्रॉफिट बुकिंग करना है वो बताने वाला हूं और कंपनी की कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स और इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने वाला हूं, तो आप ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। फंडामेंटल्स की बात करेंगे तो मार्केट कैप 306 करोड़ का है, पीबी रेशियो 4 है, इंडस्ट्री पी 9 है, आर ओ ई माइनस सिक्स है, ई पी एस ट्वेल्व है, बुक वैल्यू 91 है। कंपनी के फंडामेंटल ठीक ठाक भी नहीं है। फाइनेंशियल रिपोर्ट की बात करेंगे तो कंपनी के रेवेन्यू में लगातार पिछले पाँच क्वार्टरों से बढ़ोतरी हुई है। यहाँ पर आप देख सकते हो सितंबर 2020 से सितंबर 2021 के क्वार्टर तक बहुत बढ़िया रेवेन्यू जनरेट हुआ है। सितंबर 2021 के क्वार्टर के अंदर कंपनी ने एक सौ इक्यावन करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया है। बात करेंगे कंपनी के प्रॉफिट की तो यहाँ पर आप देख सकते हो मार्च 2021 के क्वार्टर में कंपनी ने 7 करोड़ का मुनाफा किया था। सितंबर 2021 के क्वार्टर में कंपनी ने 6 करोड़ का मुनाफा किया है। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो पिछले साल के सितंबर और दिसंबर के क्वार्टर में कंपनी को लॉस हुआ है। वैसे ही अगर नेट ग्रोथ की बात करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो पिछले तीन क्वार्टरों का नेट ग्रोथ मैंने ओपन किया है। यहाँ पर आप देख सकते हो पिछले तीन क्वार्टरों के बाद यहाँ पर नेट ग्रोथ में बहुत अच्छी तेजी यहाँ पर देखने को मिली है। सितंबर 2021 के अंदर नेट ग्रोथ बढ़कर तिरासी करोड़ तक पहुंच गया है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करेंगे तो सितंबर 2021 के अंदर प्रोमोटर 59% है, रिटेलर 40% है, डीआईआई वालों ने यहाँ पर 0.01% इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। देखा जाए तो दोस्तों प्रोमोटर होल्डिंग अच्छी खासी यहाँ पर नजर आ रही है। दोस्तों मैं आपको फंडामेंटली एनालिसिस की वजह से आपको यहाँ पर सजेशन दूंगा कि अगर आपको यह stock में कल तेजी देखने को मिलती है, अगर यह stock 405 से ऊपर जाता है तो आपको 420 रुपये का लेवल देखने को मिलेगा। वहां से आप अपना शॉर्ट टर्म का मुनाफा बुक कर सकते हो। अगर 395 से नीचे जाता है तो दोस्तों आपको 380 या 385 के ऊपर आपको इस stock में से प्रॉफिट बुक करके निकलना है, क्योंकि यह stock ने पूरे के पूरे एक महीने के अंदर यहाँ पर 25% का Return दिया है। आगे जाना होगा तो यह बहुत स्पीड से आगे भी जाएगा, अगर गिरने वाला होगा तो बहुत स्पीड से गिर भी सकता है, इसलिए संभल के निवेश कीजिएगा। क्योंकि दोस्तों आपने देखा कि कंपनी प्रॉफिट ठीक ठाक कर रही है और फंडामेंटल भी ठीक ठाक है, भले ही शेयर होल्डिंग पैटर्न मजबूत हो, बट दोस्तों कंपनी का मुनाफा भी तो देखना चाहिए। तो दोस्तों अगर आपको अपने एक्सपर्ट या अपने ब्रोकर से राय लेनी हो तो आप ले सकते हो। और Share Market के ऐसे इंपॉर्टेंट शेयर की जानकारी के लिए हमारी चैनल Share Market Ke Guruji को प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दें, ताकि इंपॉर्टेंट वीडियो की हर एक नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद।